Very good evening to all of you, myself R K Mishra, engineers Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर सभी एस्पिरेंट का स्वागत करता हूं। दोस्तों शाम को पाँच बज चुके हैं और mechanical engineering के लिए एक ज़बरदस्त लाइव शो लेकर के आ चुका हूं और यहां पे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट कोटेशंस के साथ आपके लेक्चर्स की शुरुआत करना चाहता हूं। तो जैसा कि यहां पे देख रहे हैं, जीवन के आखिरी सांस तक अपने कर्म में लगे रहो, या तो सफलता मिलेगी या तो अनुभव मिलेगा। तो दोस्तों ये आप जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो आपको जी तोड़ करके मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि देखिए कभी-कभी क्या होता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के बारे में लोगों का परसेप्शन यही होता है कि सफलता तुरंत मिल जानी चाहिए। दोस्तों ये कोई ज़रूरी नहीं कि जब आप प्रिपरेशंस कर रहे हैं और तुरंत आपको सफलता मिल जाए। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश यही है कि आप पूरा का पूरा मेहनत बेहतरीन तरीके से करिए और आपके ऑन डिमांड हमने ic engine की कंप्लीट क्लास यहाँ पे लेकर के आ चुके हैं। पूरे ic engine का रिविजन्स करने वाले हैं गाइस, पूरे ic engine का, वो भी टॉप 50 क्वेश्चंस के साथ। तो मेरी गुजारिश यही रहेगी सभी लोगों से कि जितना ज्यादा हो सके अपने दोस्तों तक सेशंस को शेयर करिएगा। बहुत ही बेहतरीन क्लास आज होने वाला है और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। माप के बारे में बताओ सर, है ना, ठीक है। केशव और आत्मा, सचिन कुमार, जीतू, सत्यकांत, आशीष, अंशित, अमित नागर एंड केशव मिश्रा, सभी लोगों को नमस्कार भाई। मेरी आ, मेरी सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद साथियों। आप लोग अपना बेहतरीन प्रदर्शन करिए, बस मैं यही गुजारिश करूंगा भगवान से। और सेशंस को शुरुआत करते हैं भैया। सबसे पहले जो क्वेश्चंस वही लगाऊंगा जो मुझे लगता है पेपर में। रुचि गुप्ता बेटा नमस्कार। आज ic engine के अगर आपको ये जानना है कि कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये सेशंस आप लोग मेरा शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अर्जुन, इन सभी लोगों को गुड इवनिंग बेटा। राजन मिश्रा गुड इवनिंग। सभी लोगों को, सभी साथियों को मेरी तरफ से गुड इवनिंग भाई। आप उम्मीद करते हैं आप बेहतरीन प्रदर्शन करिएगा। चलिए सेशंस की शुरुआत करते हैं। पहला ही क्वेश्चन लगा देते हैं, पिस्टन रिंग यूजुअली किस मटेरियल का बना होता है? कार्बन स्टील, जो कि आपको भी पता है पिस्टन रिंग का जो काम होता है कहीं ना कहीं एयर लीक प्रूफ बनाना। पिस्टन मतलब ये जो आपका सिलेंडर है, सिलेंडर की सिलेंडर है और इसके बीच में जो पिस्टन है, पिस्टन रिंग हमारा कोशिश यही करता है कि भाई आपका सिलेंडर और पिस्टन के बीच का जो गैप है उसको भर दे, जिससे कि हमारा जो इधर के साइड में फ्यूल है वो आपका इसी साइड में बना रहे। दोस्तों यही हमारा पिस्टन रिंग का काम है। बेसिकली ये हमारा एक कंप्रेशन रिंग होता है, दूसरा हमारा ऑयल रिंग होता है। तो बहुत अच्छा शानदार सभी लोग जवाब दे रहे हैं। Option number C is the right answer. Cast iron का होता है, ये आपका ब्रिटल मटेरियल का होता है। यूजुअली इसकी संख्या थ्री और फाइव होती है। यूजुअली इसकी संख्या कितनी होती है मेरे प्यारे बच्चे? थ्री टू फाइव के आसपास होती है, थ्री टू फाइव के आसपास होती है। बहुत शानदार क्वेश्चन जवाब देना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। जो फायरिंग आर्डर होता है, यूजुअली इसकी संख्या तीन और पांच होती है। अगर तीन है मेरे प्यारे बच्चे तो आपको कहीं ना कहीं ध्यान दीजिएगा, दो हमारे कंप्रेशन रिंग होते हैं, एक हमारे ऑयल रिंग होते हैं लुब्रिकेशन पर्पज को, ठीक है। तो बहुत अच्छा ऋषभ तिवारी, नितिन एंड अमित नागर, कुमार जी, तो बहुत अच्छा यार। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन सवाल आप लोगों के बीच में आ गया कि फायरिंग ऑर्डर जो होगा आपका सिक्स सिलेंडर इंजन का क्या होगा। ये देखने की कोशिश करते हैं दोस्तों, सिक्स सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर क्या होगा। फटाफट सारे लोग कमेंट सेक्शन में जरूर पार्टिसिपेट करके मुझे बताइएगा मेरे प्यारे बच्चे। तो यहां पे बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग। तो यहां पे आप याद रखिएगा, इसको याद करने का आप ये समझ जाइएगा एक सौ पैंतीस छह सौ चौबीस ये मेरे घर का टेलीफोन नंबर है। एक सौ पैंतीस छह सौ चौबीस मेरे टेलीफोन नंबर, घर का टेलीफोन नंबर है, या आप अपने घर का टेलीफोन नंबर याद रखिए तेरह छप्पन चौबीस, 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 आप ऐसे याद करो। और जो फोर सिलेंडर इंजन होता है दोस्तों, जो हमारा फोर सिलेंडर इंजन होता है उसका एक तीन मतलब कितना होता है जरा बताइएगा, फोर सिलेंडर इंजन का वन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग जवाब दीजिएगा। With increasing the temperature of intake air the IC engine efficiency क्या होगा? आप लोगों को बताना है, अगर इंटेक एयर के टेम्परेचर को यदि हम बढ़ाया जाए तो ic engine की एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग जवाब दीजिएगा। हिमांशु और प्रीति और कपिल और रुचि गुप्ता और सत्यकांत, सारे लोग मिलकर के जवाब दीजिएगा कि अगर हम इंटेक एयर के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो हमारे ic engine के 1342, बहुत अच्छा अमित नागर ने जवाब दे दिया one three one, one three four two, बहुत अच्छा शानदार जवाब आप लोग दे रहे हैं, बहुत ही मजा आ रहा है आप लोगों के रिस्पॉन्स से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। देखिए इसमें सभी लोग सी बता रहे हैं, इंटेक एयर के टेम्परेचर को यदि बढ़ाया जाए तो एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ेगा। तो ये क्वेश्चंस बहुत ही अच्छा था, अच्छा था, आप लोगों ने गलत कर दिया है, ये मुझे बड़ा बेकार लगा। देखिए ic engine के एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी का फार्मूला मेरे प्यारे बच्चे आर के पावर गामा माइनस वन होता है, ये हमारी एफिशिएंसी का फार्मूला होता है दोस्तों। और आप ये भी जानते हैं बड़े अच्छे से, बड़े अच्छे से आप ये भी जानते हैं, जब टेम्परेचर के टर्म्स में बात करता है दोस्तों तो यहां पे T one by T two हो जाता है। टी वन हमारा इनलेट टेम्परेचर है, टी वन हमारा इनलेट टेम्परेचर है और टी टू हमारा आपका कहीं ना कहीं मेरे प्यारे बच्चे टेम्परेचर आफ्टर द कंप्रेशन है, मतलब temperature after the compression, after the compression. तो शानदार तरीके से आप लोगों को जवाब देना चाहिए, लेकिन आप लोगों ने गलत कर दिया। देखिए सपोज करिए ये आपका ic engine की एयर स्टैंडर्ड साइकिल है, तो मेरे प्यारे बच्चे आप लोगों ने इस तरह से गलती कैसे किया मुझे तो ये नहीं समझ में आता। अगर ये देखिए एक दो तीन चार, यहां पे कह रहा है कि टी वन को बढ़ाया जाए, तो आप मुझे बताइए अगर हम टी वन को बढ़ा दें तो एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ेगा, एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ेगा? तो आपका मेरे प्यारे बच्चे आपका आंसर हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगी एफिशिएंसी, क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी।
यही सोचना था आप लोगों ने, और आप लोगों ने इस तरह की गलती दोबारा नहीं करना है मेरे प्यारे बच्चे, आपको इस तरह की गलती दोबारा नहीं करना है, है ना। मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, ठीक है। देखो ये ये भी समझ रहा है कि T1 के बढ़ाने पे कंप्रेशन रेशियो कम हो जाता है, R की वैल्यू कम हो जाती है। चूंकि हमारा जो होता है T2 by T1 जो होता है मेरे प्यारे बच्चे, R के पावर गामा माइनस वन होता है, ठीक है। तो जब हमारा T1 बढ़ेगा, T1 बढ़ेगा तो ये पूरी वैल्यू कम हो जाएगी, तो R की वैल्यू भी कम हो जाएगी दोस्तों। नेक्स्ट बड़ा ही खूबसूरत क्वेश्चन है, देखते हैं आप लोगों में से सबसे पहले इस क्वेश्चन का जवाब कौन देता है। सबसे पहले मेरे शेर आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। सबसे पहले सब जवाब देने वाला बच्चा कौन सा है इस क्वेश्चन का? सबसे पहले जवाब देने वाला बच्चा इस क्वेश्चन का कौन है? प्लीज गाइज आप लोग सेशंस को शेयर करिए और क्विकली जवाब दीजिएगा, पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। mechanical सिविल के बच्चे यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे सिर्फ mechanical के बच्चे हैं, तो आप लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं मेरे प्यारे बच्चे। आप लोगों से बड़ा ही एक्सपेक्टेशंस मेरी है दोस्तों, है ना। देखिए यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ध्यान देना है बस ये कि जो हमारी ऑटो साइकिल होती है उसकी एफिशिएंसी are और गामा पे डिपेंड करती है, और ऑटो साइकिल की एफिशिएंसी में अगर यदि हम आर की वैल्यू बढ़ाएं तो जैसे जैसे कंप्रेशन रेशियो बढ़ता है आपकी एफिशिएंसी भी मेरे प्यारे बच्चे आपका बढ़ता चलता है दोस्तों। जैसे जैसे हम आर को बढ़ाते हैं एफिशिएंसी भी आपका बढ़ता चलता है। और आप ये भी जान लीजिए कि गामा के बढ़ाने पे, जैसे गामा is equal to one point three three होता है, गामा is equal to one point four होता है, और गामा is equal to one point कितना होता है, सिक्स सिक्स। तो आपसे पूछा जाए मोनोएटॉमिक गैस की अगर हम ic engine में यूज करें, मतलब ऑटो साइकिल में अगर हम मोनोएटॉमिक गैस यूज करें, मतलब जिसका गामा की वैल्यू 1.6 है, तो उस पर एफिशिएंसी पे क्या फर्क पड़ेगा? विकास बेटा ए को लॉक कर दिया जाए कंप्यूटर जी। चलिए आप लोगों के कहने पे मैंने ए को लॉक कर दिया, आप लोगों के कहने पे कंप्यूटर जी ने ए को लॉक कर दिया, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। Which of the following emission of the IC engine, CO2, HC, NOx। यहां पे बच्चे NOx रहेगा, ठीक है, एंड डी पार्टिकल्स। तो आप लोगों को बताना है कौन सा इसमें ic engine का इमिशंस है। तो भैया ये क्वेश्चंस का जवाब मैं आप लोगों से एक्सपेक्टेशन चाहता हूं कि मेरे सारे शेर लोग इस क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा, ठीक है। तो कुमार जीतू बेटा नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों से गुजारिश यही करूंगा कि फटाफट सारे लोग सेशंस को शेयर करिए अक्रॉस the all aspirants. मजा आने वाला है, एकदम तबाही मचने वाला है, मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। तो आप लोगों को बताना है कौन सा ic engine का इमिशंस है, कौन सा यहाँ पे ic engine का इमिशन है। अरे यार आप लोगों के अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर कैपेसिटी है, आप कर सकते हैं, अच्छा आप लोग कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे जवाब दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो ic engine का एमिशन देखिए हाइड्रोकार्बन और नॉक्स, हमने आपको पहले भी बताया था हाइड्रोकार्बन और नॉक्स हमारे ic engine के एमिशंस होते हैं, बिल्कुल सही बात है। कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता है, हाइड्रोकार्बन, नॉक्स और एक कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन और नॉक्स, ये हमारे तीन हमारे एमिशंस होते हैं बेसिकली किसी भी ic engine की दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा दोस्तों। Fuel injection pressure in the solid system is approximately in the range of, ये मैंने एप्लीकेशंस के पेड क्लास में पढ़ाई हुई है, देखते हैं कितने लोगों को पता है। एप्लीकेशंस पे जब हमारी क्लास चल रही थी तो उस समय हमने आपको पढ़ाया था कि इसकी आंसर क्या होगी। फटाफट सारे लोग पार्टिसिपेट करके देखते हैं मेरे शेर, आप लोग कौन-कौन इसका जवाब देता। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस है, आपके जवाब का मुझे इंतजार रहेगा। आइए देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चंस का जवाब कौन देता। बहुत ही बेहतरीन सवाल आप लोगों के लिए, मतलब लगा दिया हूं एकदम तबाही वाले सवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा, बहुत अच्छा शानदार। और आप लोगों में से एक एक लोगों की कमेंट का मैं इंतजार करूंगा, एक एक लोगों की कमेंट का मैं इंतजार करूंगा और देखते हैं मेरे शेर आप लोगों में से सबसे पहले कौन जवाब देता है। शानदार शानदार। देखिए सावधानी हटी दुर्घटना घटी। देखिए कंप्यूटर जी ने बोल दिया 200 से लेके 246 बार। देखिए सबसे पहले मुझे बताया है विपिन कुमार भारती ने, नीरज यादव ने जवाब दिया। भैया मैंने आपको यहां तक कि मैंने बताया था injection pressure minus cylinder pressure बटा आपका रो का आपको अंडर रूट करके मैंने ऐसे कुछ बताया था कि सर वेलोसिटी ऑफ इंजेक्शन आ जाएगा, वेलोसिटी ऑफ क्या आ जाएगा, इंजेक्शन। तो जो इंजेक्शन सिलेंडर के इंजेक्शन का प्रेशर जो था मेरे प्यारे बच्चे, वो आपको मैंने 200 बार के आसपास बताया था। और जो सिलेंडर का प्रेशर था मैंने आपको आईसी मतलब कि फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम में अराउंड 40 बार के आसपास बताया था। मतलब ये वाला जो है वो आपका सिलेंडर का प्रेशर है बच्चे, ये वाला आपका सिलेंडर का प्रेशर है। 200 से लेके 246 बार आपका किसका प्रेशर है मेरे प्यारे बच्चे, आप लोग बताइएगा। This one is the pressure, आप क्या जरा बताइएगा, इंजेक्शन का प्रेशर मैंने दिया था। प्रीति विकास बहुत अच्छा यार। देखिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। Engine and gearbox system is supported to the chassis at the point कितने? देखिए भैया ये क्वेश्चंस को आप रट्टा मार दो, अभी फिलहाल क्या करो ना, पेपर आपके सामने है, रट्टा मारो, आगे बढ़ते हैं, है ना। और गाइस ये भी मैं आप लोगों से कहूंगा कि आप लोग फटाफट यार सभी लोग आ जाइए, आप लोगों के लिए एक तबाही वाला mechanical engineering का सेशन हो रहा है। चलिए देखिए, तो देखिए यहां पे राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चे 3, engine and gearbox system is supported to the chassis at the point आप कितना 3। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा दोस्तों। IC engine have the swept volume 6 litre, एट द आरपीएम इतना, it has mean effective pressure इतना, indicated power will be what. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है यार। देखिए ये न्यूमेरिकल्स कंप्यूटर जी ने दे दिया और कंप्यूटर जी को थैंक्स को कहिएगा सभी लोग, कंप्यूटर जी को थैंक्स कहिएगा क्योंकि इन्होंने आपको न्यूमेरिकल दिया है दोस्तों। और ज्यादातर से लोगों का सवाल होता है सर न्यूमेरिकल्स कराइए, तो मुझे लगता है मेरे प्यारे बच्चे आप लोग न्यूमेरिकल्स करने में बहुत अच्छा है। सबसे पहले तो देखिए स्वेप्ट वॉल्यूम को फट देनी सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस तीन कर दो, मीटर क्यूब कर दो, जल्दी से उड़ा दो। और देखो इंडिकेटेड पावर कुछ नहीं होता है मेरे दोस्त, mean effective pressure into swept volume into N बटा सिक्सटी, बस सॉल्व एंड एक हजार का बाय डिफॉल्ट गुणा कर दो। क्यों? क्योंकि आपको जो आंसर देना है वो आपको, अच्छा एक हजार की गुणा करने की जरूरत नहीं है। पूछो क्यों? क्योंकि P की वैल्यू ऑलरेडी किसमें दिया है जरा बताइएगा, किलो न्यूटन में। अब काहे को करना है, सीधे put the value get the result, put the value get the result. तो दोस्तों यहां पे मेरे प्यारे बच्चे आ जाएगा कितना जरा बताइएगा, जल्दी से करेंगे दोस्तों, जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे कितना, फटाफट सारे लोग बताइएगा। मीन इफेक्टिव प्रेशर कितना है भैया साठ, इंटू वीएस कितना है छह इंटू टेन के पावर माइनस तीन, फिर आरपीएम कितना है बच्चा एक हजार, फिर उसके बाद आपका साठ। देखो ये तो खट जाएगा और ये हमारा कट जाएगा, छह छह के छत्तीस, मतलब ये कट जाएगा साठ, सिक्सटी किलोवाट। लीजिए सिक्सटी किलोवाट आपका आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चे, सिक्सटी किलोवाट। और आपको मैं बता दूं, लगे हाथ मैं आपको यह भी बता देता हूं, mechanical एफिशिएंसी जो होती है ब्रेक पावर बाई आपका इंडिकेटेड पावर। ध्यान से देखना मेरे प्यारे बच्चे, ध्यान से देखना, क्या क्या power available at the output of the crankshaft होता है ब्रेक पावर, और power available at inside the cylinder जो होता है इंडिकेटेड पावर होता है। सिलेंडर के अंदर का पावर जो होता है इंडिकेटेड होता है, सिलेंडर के बाहर का पावर जो होता है ब्रेक पावर होता है दोस्तों। चलिए भैया, petrol can not be used as the diesel engine because, बड़ा ही बेहतरीन सवाल है आप लोगों के लिए, ताबड़तोड़ तरीके से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रहा हूं, है ना भैया। नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। तो दोस्तों यहां पे पेट्रोल को यूज क्यों नहीं करते? It of its construction, of its high combustion chamber temperature, of its higher ignition temperature, and it cannot be pumped through the fuel injection. बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, आप लोग जवाब दीजिएगा, बहुत ही शानदार। Of higher the ignition temperature, आपको मैं बता दूं यहां पे जानकारी आपको होना चाहिए पेट्रोल और डीजल में इग्निशन टेम्परेचर किसका ज्यादा होता है। मेरे से सवाल आपका पूछिएगा, फटाफट बताइएगा, self ignition temperature of petrol and diesel.
गाइज आप लोगों से एक क्वेश्चंस मैं पूछना चाह रहा हूं कि सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर आप पेट्रोल और डीजल, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके पेपर का है। लेट्स सी दैट कि mechanical के कौन कौन से शेयर इसका जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। आप लोगों को जानकारी नहीं होगी, मैं आपको बताता हूं दोस्तों, जो पेट्रोल का होता है अराउंड 280 डिग्री सेंटीग्रेड, क्या जरा बताइएगा, 280 पेट्रोल का जो होता है मतलब टेम्परेचर आप सेल्फ 280 डिग्री सेंटीग्रेड, और जो हमारा टी ऑफ द सेल्फ होता है मेरे प्यारे बच्चे, जो डीजल का होता है 210 डिग्री सेंटीग्रेड, और ये 280, ये हमारा पेट्रोल का, ये हमारा मेरे प्यारे बच्चे डीजल का। मेक श्योर दैट कि इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में, इसमें एक क्वेश्चंस और होता है मेरे प्यारे बच्चे, flash point temperature. Flash point temperature मतलब ये तो वो टेम्परेचर है जिसपे स्वतः आग लग जाता है, तो 280 डिग्री सेंटीग्रेड पे आग लगता है, इसमें 210 डिग्री सेंटीग्रेड पे आग लगता है दोस्तों। अब फ्लैश पॉइंट मतलब जिसपे, जिस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ये वेपराइज हो जाता है, तो फ्लैश पॉइंट टेम्परेचर में मेरे प्यारे बच्चे फ्लैश पॉइंट टेम्परेचर जो पेट्रोल का होता है माइनस तिरालीस डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस तिरालीस डिग्री सेंटीग्रेड, और इसका जो होता है मेरे प्यारे बच्चे आपका माइनस बावन डिग्री सेंटीग्रेड, बावन डिग्री सेंटीग्रेड। ये ध्यान देना कि डीजल का फ्लैश पॉइंट ज्यादा होता है और पेट्रोल का फ्लैश पॉइंट कम होता है। लेकिन बात अगर सेल्फ इग्निशन की करेंगे तो कहानी कुछ और हो जाएगी, इतना नहीं पता, कोई बात नहीं, मैंने जानकारी दिया ना आपको, मैंने जानकारी दिया। देखिए दोस्तों आपको मैं बता दूं, अगर mechanical से संबंधित किसी भी एग्जामिनेशन की अगर आप प्रिपरेशंस करना चाहते हैं तो one of the best platform आपका mechanical engineering का है। Power generation in the two stroke बड़ा ही रिपीटेड क्वेश्चंस एग्जामिनेशन का है। टू स्ट्रोक इंजन में ज्यादातर से पावर आपका क्या होता है, फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों के जवाब का बेसब्री से इंतजार करूंगा, आप लोगों के जवाब का बड़ा ही बेसब्री से इंतजार रहेगा। देखते हैं आप लोगों में से सबसे पहले जवाब कौन देता है। लेट्स सी दैट कि आप लोगों में से सबसे पहले कौन जवाब देता है। हाँ हाँ नितिन बेटा, हाँ बिल्कुल सही जवाब है। और ये क्वेश्चंस का जवाब तो मैं सभी से दूंगा यार। Power generation in the two stroke engine as comparison to the, यार तुम लोग मतलब ट्वाइस यार। देखिए सबसे पहले अंशित ने जवाब दिया, केस कल्याण ने जवाब दिया, कपिल ने जवाब दिया। शानदार यार गाइस, आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो। प्लीज एक बार मैक्स में पार्टिसिपेट करिए यार। आप लोगों के लिए तबाही वाला सेशन लेकर के आ चुके हैं, तबाही वाला सेशन लेकर के आ चुके हैं। देखिए इसका कारण भी है कि टू स्ट्रोक इंजन में आपको अच्छे से पता है एक रिवोल्यूशन में आपका पावर कंप्लीट हो जाता है, जबकि फोर स्ट्रोक में आपका एक जो साइकिल कंप्लीट होता है दो रिवोल्यूशन में, इसीलिए ये आपका ट्वाइस पावर दे देता है कंपैरिजन टू हमारा मतलब कि आपको four stroke engine. That's why हमारा टू स्ट्रोक इंजन ज्यादा पावरफुल होता है comparison to the four. Next question, fan belt in the automobile is what? आपको बताना है जो फैन बेल्ट होता है ऑटोमोबाइल का वो किसका होता है। भैया थोड़ा हमें फास्ट करना है यार, हमें ज्यादा क्वेश्चंस करना है, कंप्लीट रिवीजन्स करना है। भी बेल्ट सेक्शन आप लोगों को बताना है दोस्तों। तो यहां पे बी सेक्शन और वी सेक्शन, जो फैन बेल्ट होता है ऑटोमोबाइल का वो हमारा बी सेक्शन अथवा भी सेक्शन होता है। चलिए आप लोगों ने देखा भी होगा ये। टू स्ट्रोक इंजन हैज, आप लोगों को बताना है टू स्ट्रोक इंजन में मेरे प्यारे बच्चे सत्यकांत, नीरज यादव, मोहम्मद फरहान, देवांशु कुमार, जीतू, अमित नागर, आशीष, सारे लोगों को नमस्कार भाई। जल्दी जल्दी सारे लोग जवाब दीजिएगा। आमिर खान, टू स्ट्रोक इंजन में वाल्व होता है, पोर्ट होता है and both A and B होता है, इनमें से कोई नहीं होता है। गाइस आप लोग फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा, मैं आप लोगों के जवाब का बेसब्री से इंतजार करूंगा दोस्तों, है ना। दोस्तों यहां पे पोर्ट होता है, आपको भी पता है मेरे प्यारे बच्चे, यहां पे पोर्ट होता है, ठीक है, ये हमारा पोर्ट होता है, वाल्व नहीं होता है। आपको inlet port, outlet port and transfer port मेरे प्यारे बच्चे। Next, number of working stroke per minute for the two stroke cycle has comparison to the four stroke engine क्या होगा? टू स्ट्रोक इंजन में वर्किंग साइकिल आपका four stroke engine के कंपैरिजन में क्या होगा? आप लोग क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं यार, बहुत। निर्दोष चौधरी, दीपू ठाकुर, रुचि गुप्ता, प्रीति, आमिर खान, देवांशु, गौरव राणा, बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं यार। You guys are doing great. I am the very very thanks to guys कि आप लोगों ने सेशंस में पार्टिसिपेट किया। बहुत अच्छा माहौल बना दिया है आप लोगों ने, एकदम माहौल बना के रख दिया, एकदम गर्मा गर्म माहौल है, एकदम मतलब ऐसा लगता है आज तबाही मचाएंगे आप लोग। देखिए यहां पे आंसर हो जाएगा बच्चे, number of working stroke per minute for the two stroke cycle as comparison to the speed of engine in RPM is what. देखिए यहां पे आपको टू स्ट्रोक का फोर स्ट्रोक से कंपैरिजन नहीं किया है। Number of working stroke per minute for the two stroke engine as comparison to the speed of engine की तुलना में सेम होता है, याद रखिएगा यहां पे सेम होता है दोस्तों। Thank you Neeraj बेटा, thank you. Next, process in the thermodynamic cycle will be what? Process in the thermodynamic cycle will be what? देखो पिछले क्वेश्चंस का जवाब ज्यादातर से लोग टू स्ट्रोक का फोर स्ट्रोक से कंपैरिजन कर दिए थे, लेकिन मैं आपको ये भी बता रहा हूं टू स्ट्रोक का फोर स्ट्रोक से कंपैरिजन मत करिएगा, पिछला क्वेश्चंस वो नहीं है आपका, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चे, फटाफट सारे लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा और जितना जल्दी हो सके जवाब दीजिए, है ना। चलिए फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों से यही कहना, एकदम तबाही मचा दी है आज तो, एकदम गर्दा मरा दी है, एकदम गर्दा उड़ा दी है आप लोगों ने, मतलब मजा आ जाता है भाई। ऐसे रिस्पॉन्स जब रहता है ना, ऐसा लगता है कि बच्चों के लिए उड़ा दो एकदम, मतलब गजब मजा आ रहा है भाई। फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों से ये भी कहूंगा कि जितना जल्दी हो सके जवाब दीजिए, मजा आता है जब आप लोग क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट करते हैं। देखिए which of the following is not an involve in the air standard. देखिए आइसेंट्रोपिक होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम होता है, कांस्टेंट प्रेशर होता है, लेकिन आइसोथर्मल नहीं होता है। कौन सा इन्वॉल्व नहीं होता है दोस्तों? तो आपका option number four, isothermal process हमारा ic engine में इन्वॉल्व नहीं होता है मेरे प्यारे बच्चे, ये दुनिया दुनिया को पता है दोस्तों, है ना।
चलो तो ये देखिए आप लोगों ने गलत किया यार, ठीक है, only B is the right answer. Next, for the same compression ratio heat input the efficiency of an auto engine. मैंने कितनी बार आप लोगों को बताया है ये सवाल यार, मुझे तो ऐसा लगता है ये क्वेश्चंस मेरे बच्चे देख करके खड़ाम देनी खा जाएंगे, क्वेश्चंस को ऐसे खा जाएंगे धड़ाम देनी। हाँ बताइए इस क्वेश्चंस का जवाब जरा बताइएगा, सभी लोग बताइएगा। For the same compression ratio and heat input efficiency of the Otto cycle as comparison to the diesel cycle क्या होगा जरा बताइएगा। मेरे प्यारे बच्चे आपको बताना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है कि इसका राइट आंसर आपका मोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे? मोर। अरे भाई आर की वैल्यू अगर सेम हो गई दोनों में, आर की वैल्यू सेम हो गई तो आपका तुरंत करोगे तो आप बेहतरीन तरीके से जवाब दे सकते हैं। मैंने तो आपको बताया था efficiency of the Otto cycle क्या होगा, वन माइनस आर के पावर गामा माइनस वन, और efficiency of the diesel cycle जो होगा बच्चे वन माइनस आर के power gamma minus one into gamma rho minus one by rho के पावर गामा माइनस वन। तो ये जो फैक्टर है बच्चे डीजल के लिए, और यहां पे इसके बाद का जो फैक्टर है ऑटो के लिए वन आता है, यहां पे ग्रेटर देन वन आता है, तो इसीलिए डीजल की इफिशियंसी कम आ जाती है, ऑटो की इफिशियंसी ज्यादा हो जाती है। डीजल की इफिशियंसी क्या आ जाती है जरा बताइएगा मेरे प्यारे बच्चे, कम, ऑटो से भी ज्यादा। और मैं आपको कहिए तो एक ट्रिक सुझाव दे दूं दोस्तों, कहिए तो एक ट्रिक सुझाव दो, एक ट्रिक बता दूं, एक कहिए तो सभी लोग अगर आपकी फरमाइश हो ना, सभी लोगों की फरमाइश हो तो एक ट्रिक बताऊं ताबड़तोड़ तरीके से, आप कहें तो, अगर ना कहेंगे तो नहीं करूंगा, लेकिन ट्रिक बताऊंगा ऐसा जो इस पे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आएगा इतिहास में आप तुरंत कर दोगे। आपके लिए मैं हमेशा खड़ा हूं, आरके सर का वादा है दोस्तों, जब जब आपको दिक्कत आएगी तब तक मैं आपको लिए, आपके लिए खड़ा रहूंगा, याद रखिएगा दोस्तों। सचिन अभी फ्लो में आगे बढ़ने दो, फ्लो में आगे बढ़ने दो, फिर गर्दा उड़ाएंगे यार, फिर गर्दा उड़ाएंगे दोस्तों। देखिए ट्रिक यह है दोस्तों कि जब आर सेम रहे तो इसके साथ चाहे हीट सप्लाई और हीट रिजेक्शन कुछ रहे, जब आपका आर सेम होगा तो ऑटो की इफिशियंसी ज्यादा आएगी। जब आर हमारा डिफरेंट होगा मेरे प्यारे बच्चे, डिफरेंट होगा तो हमारा एफिशिएंसी हमेशा मतलब कि ऑटो की कम आएगी और डीजल की ज्यादा आएगी, ये हमेशा याद रखिएगा, इस डीजल की इफिशियंसी ज्यादा आएगी। अब इसके साथ कोई कंडीशन दिया हो कुछ मत सुनना, कुछ मत सुनना, और डुअल हमेशा बीच में आएगा, मतलब ऑटो की इफिशियंसी हमेशा ज्यादा आएगी, फिर बीच में हमारा डुअल आएगा, क्योंकि दो धारी तलवार हमेशा मतलब कि कहीं ना कहीं बीच में ही रह जाते हैं, मतलब जो दो नाव पे चलता है हमेशा बीच में रहता है, मानते हो कि नहीं? याद करने का तरीका, दो नाव पे जो लोग चलते हैं ना बीच में डूब जाते हैं, बीच में रह जाते हैं, इसीलिए बेचारा डुअल हमेशा बीच में रह गया, उसका फाइनल निर्णायक लड़ाई कुछ भी नहीं रहा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा भैया। Correct sequence for the four stroke engine four stroke engine में करेक्ट सीक्वेंस क्या है, फटाफट जवाब दीजिए। four stroke engine में दोस्तों four stroke engine का करेक्ट सीक्वेंस क्या है, गाइज आप लोग क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। मैं आप लोगों से गुजारिश यही करूंगा कि आप लोग जवाब दीजिएगा। four stroke engine का करेक्ट सीक्वेंस क्या है सबसे पहले आप लोग बताइएगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चंस है, आप लोग जवाब जरूर दीजिएगा। शानदार क्वेश्चंस का जवाब आप लोगों से एक्सपेक्टेशंस मेरी यही रहेगी कि मेरे प्यारे बच्चे आप लोग क्वेश्चंस का जवाब जरूर दीजिएगा, है ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चे, है ना। तो देखिए four stroke engine में मैं आपको बता दूं, सबसे पहले सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट। एक बच्चा ये वर्ड सुन करके मतलब कि बड़ा परेशान हो गया मेरी लाइफ क्लास, एक ऑफलाइन की बात है, मतलब इस पे अलग लेवल पे बहस छिड़ गई थी, इस शब्द से बड़ा परेशानी हुई थी उसको। सर आपने ऐसे शब्द को इस्तेमाल क्यों कर दिया? आप बताइए, मैंने किया है ये शब्द का इस्तेमाल कि ये हिंदी के शब्द हैं, आप अगर इसका गलत मीनिंग लोगे तो मैं क्या करूं? ये सारे शब्द आपके हिंदी के हैं तो मैं क्या करूं, आप बताइएगा। ये सारे शब्द हिंदी के हैं। अब आप ही लोग बताइए, मैं जरा इस पे प्रकाश डालता हूं, इस शब्द से आपको कोई आपत्ति? भाई किताबों में दिया हुआ है, बहुत सारे जगहों पे दिया हुआ है। सचिन मेरे भाई आ जाऊंगा, फोर्टीन नंबर के क्वेश्चंस पे आ जाऊंगा, परेशान मत करो यार, अभी चलने दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भैया, mechanical engineering के लिए mechanical engineering का महापैक, जिसमें एसएससी JE का, यूपीपीएससी का, एनएचपीसी का और यूकेपीएससी का सारे एग्जामिनेशन की लाइव क्लास जो आने वाली है, आरआरबी की, करेंट मी और पुराने, और सबका टेस्ट सीरीज, वीडियो कोर्स सब कुछ मिल जाएगा mechanical engineering के महापैक में। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, one of the best platform at lowest price. आप ऑनलाइन एजुकेशन की कंपैरिजन कर लोगे, अड्डा ने हर समय आपको एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाया है। तो आप लोगों को उम्मीद करते हैं बहुत जल्दी इस सारे कोर्सेज को ज्वाइन कर लेना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है दोस्तों। ठीक है, I am the Hindi medium, no issue sir. ठीक है, बहुत आप लोग, आप लोगों के बारे में पता है, ज्वाइन करते समय आपको कोड जो यूज करना है यहाँ पे वाई टू जीरो वन। ठीक है, next question, the level of oil in the engine cylinder should be checked by. आपको बताना जो सिलेंडर में इंजन का ऑयल होता है उसको हम कैसे चेक करेंगे दोस्तों, कैसे चेक करेंगे आप लोग फटाफट जवाब दीजिएगा दोस्तों। इंजन के अंदर जो ऑयल होता है उसको कैसे चेक करें दोस्तों। माहौल बना दिया है आप लोगों ने, और इस माहौल को मस्त एकदम शानदार, जानदार और ताबड़तोड़ तरीके से बनाए रखिए। बस आप लोगों के इसी हौसले से तो मुझे मजा आता है, इसी हौसले से तो मुझे मजा आता है दोस्तों, है ना। बहुत अच्छा, शानदार। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। बहुत अच्छा। Before starting, during idling, during cranking, while running, ये क्वेश्चंस। अरे 203 तो कुछ कोड है नहीं है भाई, वाई टू जीरो वन कोड है भाई मेरे दोस्त, वाई टू जे, ये कुमार जीतू का कोड है लग रहा। तो दोस्तों बिफोर स्टार्टिंग एक बात बताओ, कौन ऐसा पागल है कि गाड़ी चल रही है, लोड नहीं है, उस समय इंजन के अंदर ऑयल चेक करेगा? जा हाथ लगा के चेक कर, तुम्हारा हाथ पता है क्या हो जाएगा, बम फूट जाएगा तुम्हारे हाथ में।
और ड्यूरिंग द क्रैंकिंग ऐसा कर मत देना, क्रैंकिंग करते समय अपना ऑयल चेक करोगे, माहौल पूरा का पूरा तुम्हारा मुंह एकदम ना लुब्रिकेंट से भर जाएगा। वाइल रनिंग पगला ही पांच हो जाएगा ये तो यार, ये तो पगला ही पांच हो जाएगा। कोई मुझे बताओ रनिंग के दौरान कोई ऑयल का चेक करेगा? मतलब आप ऐसी ऐसी कैसी बात करते हैं यार। Next, the term air injection associated with the fuel injection system of the IC engine means what? भैया एयर इंजेक्शन का मतलब हम क्या करते हैं? सिर्फ एयर का इंजेक्शन करते हैं या लिक्विड फ्यूल इंजेक्शन करते हैं या लिक्विड और फ्यूल दोनों का इंजेक्शन करते हैं या सॉलिड और एयर का इंजेक्शन करते हैं? बताइए, देखते हैं आप लोगों में से सबसे पहले इस क्वेश्चन का जवाब कौन देता। बहुत ही अच्छा कर रहे हैं आप लोग और उम्मीद है मुझे वो mechanical engineer ही कर सकता है, ये सिविल इंजीनियर है। अंशित, अरे भाई एक भाई <laughs> शानदार शानदार गजब की बात कर देते भाई, मतलब mechanical की बेइज्जती नहीं होनी चाहिए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, है ना। बहुत अच्छा, नितिन, सत्यकांत, कल्याण, रुचि, आशीष कनौजिया एंड जेरॉक्स गेमिंग, भाई बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग। प्रीति शर्मा, सारे लोग जवाब दे रहे हैं यार, बड़ा अच्छा लग रहा है। लेकिन दुख की बात है, liquid and air, liquid and air दोनों, लिक्विड फ्यूल एंड एयर दोनों का होता है। The term air injection associated with the IC engine, तो आपका एयर इंजेक्शन, अच्छा ज्यादातर से लोग मतलब कि इसका जवाब जो दे रहे हैं एयर ओनली। मेरे प्यारे बच्चे, एयर इंजेक्शन का मतलब ये नहीं होता है कि आपका सिर्फ एयर का इंजेक्शन होता है, एयर एंड फ्यूल दोनों का इंजेक्शन होता है इसमें, एयर एंड फ्यूल आपका दोनों का इंजेक्शन होता है। हाँ, अगर आपसे पूछा जाए कि ic engine के सक्शन में क्या होता है तो सिर्फ एयर होता है, कंप्रेशन में सिर्फ क्या होता है तो एयर होता है सीआई इंजन में। बाकी एयर इंजेक्शन मतलब लिक्विड एंड फ्यूल दोनों होता है दोस्तों। ठीक है भैया, नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। Next, the basic requirement of the good combustion chamber क्या होता है बताइएगा। No turbulence, low compression ratio, high compression, high power output, high thermal efficiency, low volumetric efficiency. देखिए भैया, तबाही मचाने के लिए कल मैं लेकर के आ रहा हूं mechanical engineering का complete revision class for UPPSC. UPPSC examination के लिए mechanical engineering का कंप्लीट रिवीजन, सभी लोगों को वहां पे प्रेजेंट रहना है उस भंडारे में। पांच दिनों का महा मैराथन क्लास लेकर के आ रहा हूं, एकदम गर्दा उड़ जाएगा दोस्तों, गर्दा उड़ जाएगा, मैं आपको ये भी बता रहा हूं, एकदम गर्दा उड़ाने के लिए आप लोगों के बीच में आ रहे हैं दोस्तों। हाँ बिल्कुल कल्याण बेटा, बिल्कुल बात सही है, वहां पे पेट्रोल और डीजल कुछ भी नहीं मेंशन किया है दोस्तों। High power output and high thermal efficiency, ये बच्चों वाली बात है। अच्छा, यही क्वेश्चंस मैंने यूकेजी एलकेजी के बच्चे से पूछा था कि भाई एक बात बताओ, तुम्हारा मतलब कि कंबशन चेंबर जो ic engine का होता है उसके मतलब कि बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए। बोला गुरुजी देखो बेसिक रिक्वायरमेंट की बात करेंगे तो हाई पावर आउटपुट दे दीजिए, पावर हमें ज़्यादा मिलना चाहिए और थर्मल एफिशिएंसी भी अच्छी होनी चाहिए भाई। एफिशिएंसी और पावर को ज़्यादा तो हर कोई बच्चा बच्चा चाहेगा करना। <laughs> बतिया रहे हैं आप ऐसी बात। Next question, the number of positive plates in the cell of lead acid battery system क्या होगा? Number of positive plates, guys इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों से सबसे पहले चाहिए।
जवाब देना चाहिएगा। पॉजिटिव प्लेटों की संख्या पूछा भैया फटाफट, पॉजिटिव प्लेटों की संख्या हमें थोड़ा सा स्पीड में करना है दोस्तों। कितने टाइम? मैं आज ही कुछ नहीं कहूंगा, भंडारा करूंगा बस, ठीक है। तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन सवाल। देखिए one less than the number of negative plates, always याद रखिएगा पॉजिटिव प्लेटों की संख्या लेड एसिड बैटरी में हमेशा एक कम होता है नेगेटिव से, क्योंकि शुरुआत देखिए नेगेटिव से होती है और यहां पे पॉजिटिव, यहां पे नेगेटिव, यहां पे पॉजिटिव, यहां पे नेगेटिव, यहां पे पॉजिटिव। तो हमेशा याद रखिएगा मेरे प्यारे बच्चे, number of plate in the lead acid battery system में जो होता है वन लेस देन द आपका क्या नेगेटिव प्लेट्स। बहुत अच्छा शानदार। टू स्ट्रोक इंजन आपका क्या होता है, देखते हैं सबसे पहले जवाब तबाही मचाने के लिए कौन देता है। मजा आ जाएगा एकदम, लगेगा कि एकदम आज एकदम आप गजब का खेल रहे हैं भाई, अलग लेवल पे। भैया महापैक में सारी चीजें पढ़ाई जाती हैं, उर्दू भी पढ़ाई जाती है, हिंदी भी, इंग्लिश भी, टेक भी, नॉन टेक भी, सारी चीजें मेरे प्यारे बच्चे आप लोगों को पढ़ाई जाती है। आप क्या समझते हैं महापैक को हल्के में लेते हैं? महापैक कल भैया सभी लोगों को भंडारे में आना है पांच बजे शाम को, पांच बजे भंडारे में आना है मेरे प्यारे बच्चे, ठीक है, शानदार तरीके से। दोस्तों यहां पे distance between the TDC and BDC, बहुत अच्छा दोस्तों, टीडीसी और बीडीसी के बीच में, टीडीसी और बीडीसी के बीच में आपका जो होता है वही स्ट्रोक होता है। चलो एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ लूं, एल और आर के बीच में क्या रिलेशन है, फटाफट कमेंट सेक्शन में बता दो। एल और आर, स्ट्रोक लेंथ और क्रैंक रेडियस के बीच में क्या अंतर है बताना आप लोग। स्ट्रोक लेंथ और क्रैंक रेडियस के बीच में क्या रिलेशन है आप लोग बताइएगा सर। हाँ मेरे भाई मोहम्मद कुमार बेटा, बिल्कुल टेक नॉन टेक दोनों पढ़ाया जाएगा, सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी। बताओ क्या क्या मिलेगा कल फिर भंडारे में? देखो पूड़ी मिलेगा, सब्जी मिलेगा, लड्डू मिलेगा, और क्या क्या मिलेगा, जलेबी मिलेगा, और क्या क्या मिलेगा बताओ। और क्या क्या चाहते हो? यही सब चाहते हो कि और कुछ चाहते हो तुम लोग? बता दो, जो भी चाहो, जो भी कहो चाहोगे ना वो दिलवा दूंगा। और बताओ, पूड़ी सब्जी लड्डू और क्या चाहिए बताओ। तो मैं टी भी मिल जाएगा, मतलब thirty M L, thirty M L मिलेगा। अब थर्टी एम एल में तुम्हें टी ही मैं दे सकता हूँ और कुछ नहीं दे सकता, चाय दे सकता हूँ बस, बाकी तीस एम एल का और कुछ नहीं दूंगा। बताओ और कुछ चाहिए? हाँ बिल्कुल, L is equal to two R, बिल्कुल बहुत सही, शानदार जवाब आप लोग दे रहे हैं, बेहतरीन रिस्पॉन्स है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। And certain engine produce twenty ten kilowatt power, if its mechanical efficiency is seventy, uh, seventy percent, then will be frictional power will be what? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है यार, आप लोग जवाब दीजिएगा।
मतलब an certain engine produce 10 kilowatt power, मतलब ये कौन सा पावर है, ये इंजन जो 10 किलोवाट पावर दे रहा है वो कौन सा पावर है भाई बताइएगा, जबकि उसकी mechanical एफिशिएंसी हमारी 70%, तो brake power by indicated power. तो दोस्तों यहां पे ब्रेक पावर जो हो जाएगा 70% का मतलब पॉइंट इतना, तो ये 7 किलोवाट, तो ब्रेक पावर इतना हो गया और इंडिकेटेड पावर हमारा 10, तो भैया फ्रैक्शनल पावर कितना हो जाएगा, फ्रैक्शनल पावर कितना हो जाएगा 10 बटा माइनस सात बोले तो 3 किलोवाट। ये आपका क्वेश्चन हो गया, ये आपका क्वेश्चन हो गया मेरे प्यारे बच्चे। बहुत ही शानदार जवाब आप लोग दे रहे हैं दोस्तों, है ना। चलो भैया, अब ये क्वेश्चंस मैंने देखा हर एक एग्जाम में आता है, मतलब मेरे हिसाब से ये ठीक है। तो चलिए I think हम बैक हो चुके हैं, आराम से वापस आ चुके हैं, अपने सर्वर पे लैंड हो चुके हैं। अभी तो आवाज़ वगैरह सब आ रही होगी दोस्तों, अभी तो आवाज़ वगैरह सब आ रही होगी। थोड़ी सी थोड़ी देर के लिए भगवान ने भूत कर दिया था, तो यहाँ पे ऐसा हो जाता है, मतलब मैं जहाँ रहता हूँ थोड़ा सा इस तरह के माहौल रहते हैं, तो आप ही लोगों ने किसी ने, आप ही लोगों में से किसी ने नज़र लगा दिया होगा, इसी वजह से ऐसा हुआ था। तो ये देखिए भैया, मल्टी सिलेंडर इंजन में, मल्टी सिलेंडर एसआई इंजन और सीआई इंजन में मोर्स टेस्ट को यूज किया जाता है बेसिकली हमारा फ्रैक्शनल पावर को कैलकुलेट करने के लिए। फ्रैक्शनल पावर को कैलकुलेट करने के लिए मोर्स टेस्ट किया जाता है मल्टी सिलेंडर इंजन में दोस्तों। नेक्स्ट, इक्विवेलेंट रेशियो आपका क्या होता है, बड़ा ही शाब्दिक तरीके से जवाब दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही शाब्दिक तरीके से इक्विवेलेंट रेशियो मैंने एप्लीकेशंस में पढ़ाया है। और गाइस कहीं मत जाइए, आप लोगों के लिए बहुत ही एक बेहतरीन सेशन लेकर के आ चुके हैं, है ना, बहुत शानदार सेशंस आप लोगों के लिए। भाई फटाफट सारे लोग एक बार रिस्टोर हो जाइए, सभी लोग कंप्यूटर की तरह रिस्टोर हो जाइए। मैं आप लोगों से बार बार बोलूंगा, कंप्यूटर की तरफ सभी लोग रिस्टोर हो जाइए। देखिए यहाँ पे आपका होता है एक्चुअल फ्यूल एयर रेशियो बटा स्टैक्योमेट्रिक एयर फ्यूल रेशियो। और ये भी ध्यान दीजिएगा, अगर फाई की वैल्यू वन है तो आइडियल मिक्सचर है, अगर फाई की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो रिच मिक्सचर है। कैसा मिक्सचर है? रिच। और फाई की वैल्यू एक से कम है तो मेरे प्यारे बच्चे लीन मिक्सचर है। ध्यान दीजिएगा, ये मिक्सचर्स के टाइप हैं, आपको स्पेशली ध्यान देना है, ठीक है। बहुत अच्छा, बस एक चीज याद रखिएगा, हमारा इकोनॉमी रेंज में जब आप गाड़ी को ना इकोनॉमी रेंज में चलाते हैं तब जाकर के आपका मिक्सचर लीन होता है और एयर फ्यूल रेशियो 16:1 होता है। बाकी अगर आप स्टार्टिंग कंडीशन में चलाएं, स्टार्टिंग कंडीशन में चलाएं, चाहे आपका मैक्सिमम पावर रेंज में चलाएं, चाहे कोई सा भी, चाहे आपका आइडलिंग कहीं क्यों ना हो। देखिए आइडलिंग में जो एयर फ्यूल रेशियो होता है मेरे प्यारे बच्चे आपको ट्वेल्व इज टू वन, और ये हमारा twelve point five is to one, starting में थ्री इज टू वन। इन सभी कंडीशंस के लिए जो मिक्सचर आपका जाता है वो रिच जाता है। इन सभी कंडीशंस के लिए जो मिक्सचर्स जाता है मेरे प्यारे बच्चे रिच जाता है। रिच मतलब फ्यूल की सप्लाई ज्यादा होती है comparison to the air. Next question का जवाब दीजिएगा भैया, इन द कार्बोरेटर आइडलिंग का मतलब क्या है? कार्बोरेटर की जब हम बात करते हैं किसी ic engine में तो आइडलिंग कंडीशन का मतलब क्या होता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन ज्यादा है।
आज ट्रैफिक जाम लग गया है। जाम तो आप लोगों ने लगाया है ना, ये आप लोगों का प्यार और सहयोग है, और क्या है बताइए। जाम तो आप लोगों के प्यार और सहयोग से ही लगता है ना, ऐसे ही प्यार और सहयोग बनाए रखिए भाई। आज बहुत सारे लोग नए हैं, देवांशु, अंशित एंड प्रदीप कुमार, सारे लोगों से मैं गुजारिश करूंगा यार इस क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग भाई। नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। और इनफैक्ट मैंने एप्लीकेशंस की क्लास में मैंने बताया भी है। तो यहां पे दोस्तों to commence the for the dilution of of charge due to the residual gases. Idling का मतलब हमारा एसआई इंजन में दोस्तों कार्बोरेटर में आपका यही होता है, option number B, residual gases के कारण हुए चार्ज को डाइल्यूट करने का कंपनसेशन करना, यही हमारा आइडलिंग का होता है बेसिक मतलब। यही हमारा ic engine में आइडलिंग कंडीशंस का मतलब होता है। बड़ा अच्छा लगा आप लोगों ने, जो मुझे एक्सपेक्टेशंस नहीं था उससे ज्यादा ही आप लोगों ने रिस्पॉन्स किया। फॉर मेनी पावर स्ट्रोक, मतलब इसमें कुछ stroke per second shall take place in the four stroke engine इतना। तो ये क्वेश्चंस तो आप लोग जवाब दे सकते हैं दोस्तों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा, बहुत अच्छा है। एनएचपीसी बेटा एग्जामिनेशन, एनएचपीसी का एग्जामिनेशन मोस्ट प्रोबेबली जनवरी में हो जाएगा। इसमें क्वेश्चंस में कुछ छूटा हुआ है यार, मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चंस में कुछ छूट गया है। लेट्स सी that कि आपका क्वेश्चंस में क्या छूटा हुआ है, फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा। बहुत अच्छा है, मतलब इसमें थोड़ा सा मुझे लगता है कि आप लोगों को ऐसा नहीं लगता है कि कुछ छूटा हुआ है, मतलब अधूरा क्वेश्चन है। चलो next question, the fuel in the petrol engine during the compression certain, आपको बताना है पेट्रोल इंजन के कंप्रेशन में हमारा क्या होता है, पेट्रोल इंजन के कंप्रेशन में क्या जाता है, सिर्फ एयर या हमारा फ्यूल। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों से एक्सपेक्टेशंस भी है कि इस तरह के क्वेश्चंस का आप लोग जवाब दे देंगे। एक, दो, तीन और चार, ये वाला आपका क्वेश्चन है। फटाफट सारे लोग जवाब दीजिएगा भैया कि आपके एसआई इंजन में, देखिए यहां पे सबसे बड़ी बात mixing of fuel and air, जबकि यही अगर हमारा सीआई इंजन होता है मेरे प्यारे बच्चे तो सक्शन में और कंप्रेशन में सिर्फ एयर होता है, जबकि एसआई में मेरे प्यारे बच्चे एयर प्लस फ्यूल दोनों होता है। एसआई में हमारा एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर्स दोनों होता है। तो ये बड़ा अच्छा लगता है आप लोग जब पार्टिसिपेट करते हो, इससे बेहतर मेरे लिए क्या हो सकता है दोस्तों। नेक्स्ट, चलिए अगले क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। Divyanshu, Kalyan Kumar Jeetu, Anshit and Gautam NVS and Kapil, Xerox gaming, सारे लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। देवांशु सिंह, मजा आ रहा है भाई आप लोगों से, ऐसे ही करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चंस का पार्टिसिपेट भी करते रहिए। देखिए ये सेशन भी आपका ही है, मेरा सेशन नहीं है, मैं आपको ये भी बता रहा हूँ। आप लोगों का सहयोग रहेगा तो कल से मैराथन शुरू हो रहा है mechanical engineering का, डेढ़ डेढ़ घंटे का मैराथन लेंगे और आपको कंप्लीट mechanical engineering का टारगेट रखेंगे यूपीपीएससी एंड तमाम तरह के JE एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑक्टेन नंबर की रेटिंग 85 से 90 के बीच में होती है दोस्तों, 85 से 9 ऑक्टेन। अच्छा, पेट्रोल का सीटेन नंबर कितना होता है, कोई मुझे बताएगा? पेट्रोल का सीटेन नंबर कितना होगा? पेट्रोल का सीटेन नंबर कितना होगा? पेट्रोल का, गाड़ी का जो पेट्रोल होता है उसका सीटेन नंबर क्या होगा? आप कहोगे आर के मिश्रा जी पगला गए हैं क्या? पेट्रोल सीटेन तो हमने डीजल के बारे में पूछा है, पेट्रोल के बारे में तो पूछा नहीं है, पेट्रोल के बारे में सीटेन तो पूछा नहीं है भाई। बहुत अच्छा, शानदार जवाब दे रहा है, मतलब मुझे ये बड़ा अच्छा लगा कि सभी लोगों ने रिस्पॉन्स किया है। सबसे बड़ी बात कि सभी लोगों ने रिस्पॉन्स किया, आप सभी लोगों ने जवाब दिया। दोस्तों इसका फार्मूला होता है 60 minus octane number by 2। अब आप put the value get the result, put the value get the result, अस्सी बटा दो, तो अराउंड 20 के आसपास, मतलब 20 से मतलब कि 15 के बीच में, 20 से <laughs> नेक्स्ट केमिकली करेक्ट मिक्सचर्स के लिए आपका स्टैक्योमेट्रिक मिक्सचर्स, मतलब आइडियल मिक्सचर्स के लिए क्या होता है, अराउंड आपको बताना है आइडियल मिक्सचर्स के लिए कितना होता है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा, देखते हैं, देखते हैं आप लोगों का जवाब क्या आएगा बच्चे। लेकिन जो diesel engine का सीटेन नंबर होता है, डीजल का जो सीटेन नंबर होता है वो अराउंड आपका पचपन से लेके साठ के बीच में, पचपन से लेके साठ के बीच में मेरे प्यारे बच्चे, पचपन से लेके फिफ्टी फाइव से लेके सिक्सटी के आसपास। शानदार क्वेश्चन जवाब दे रहे हैं, बहुत अच्छा है ना। तो दोस्तों यहाँ पे अराउंड जो मुझे लगता है कि जो कंप्यूटर जिससे मिस्टेक हुई है दोस्तों, ये 14.8 होगा, मतलब पेट्रोल के लिए 14.8 is to one होता है। थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, हालांकि आप लोग बिल्कुल सही हैं। आप ऑप्शंस के हिसाब से आप बी दे रहे हैं 15.1 is to one, आप, आप गलत नहीं हो। मैं आपको ये भी बताऊं कि यहाँ पे आप गलत नहीं हो, यहाँ पे मैं गलत हूँ, यहाँ पे मैं गलत हूँ। एक्चुअल में क्या है ना कि इसमें ऑप्शंस में कंप्यूटर जैसे मिस्टेक हुआ है, 14.8 is to one होना चाहिए सर। आ, विवेक बहुत अच्छा है। हाँ, स्टैक्योमेट्रिक का मतलब आइडियल मिक्सचर ही होता है। स्टैक्योमेट्रिक का मतलब आपका आइडियल मिक्सचर ही होता है, वो मिक्सचर जिसमें एयर एंड फ्यूल आपका 100% कंबशन होगा, 100% कंबशन होता है इस पर्टिकुलर मिक्सचर्स पे मेरे प्यारे बच्चे, ठीक है। Petrol engine work on the, आपको बताना है दोस्तों पेट्रोल इंजन, अब ये वाली बच्चों वाली बात हो जाए यार, आप बताइए, अब ये भी कोई क्वेश्चन है, आप मुझे बताइए ये भी कोई क्वेश्चन है? हमारे सामने अगर किसी ने ये क्वेश्चन पूछ लिया ना, मार के भगा दूंगा उसको। मेरी ऑफलाइन क्लास में ऐसे क्वेश्चन कोई पूछता नहीं है, मैं आपको बताऊं। मैक्सिमम 15.1 बिल्कुल। अब ऑटो साइकिल हो जाएगा, ये बताइए, चलो भैया फ्री का क्वेश्चन है। Otto cycle has the compression ratio 9 and इतना kilojoule work is extracted from the cycle, heat rejected by the cycle is what. अब देखिए न्यूमेरिकल आ गया ये। अब देखते हैं JE हमारा जगता है कि नहीं इस क्वेश्चन पे। JE की क्या इस क्वेश्चन का जवाब दे पाएंगे आप लोग? मुझे ऐसा लगता है कि इस क्वेश्चन का जवाब आप दे पाएंगे कि नहीं, मैं कंफ्यूजन में हूं। लेकिन हाँ, ये मैं कमिट कर सकता हूं कि विदाउट कैलकुलेटर आप जवाब दे सकते हैं। मैं ये जरूर कमिट कर सकता हूं कि ये विदाउट कैलकुलेटर आप जवाब दे सकते हैं, विदाउट कैलकुलेटर आप जवाब दे सकते हैं, ठीक है। I am very sure that. आप कहोगे गुरुजी पगला गए हैं आज, अरे पगला नहीं गया पगले, ये देखो तुम्हारा, ये देखो लाला, ये देखो गामा माइनस वन, जुगाड़ लगाओ सब कुछ पॉसिबल है दुनिया में। नाइन के power one point five minus one, one minus three के पावर टू बटा पॉइंट फाइव है, पॉइंट फाइव को एक बटा दो लिखो, कट गया गुरु, एक बटा एक बटा तीन, ये आपका दो बटा तीन आ गया। अगर ये देखो एफिशिएंसी जो होती है आपकी डब्ल्यू नेट बटा हीट सप्लाई, तो यहाँ पे हीट सप्लाई हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे डब्ल्यू नेट बाई आपका एफिशिएंसी। तो डब्ल्यू नेट की वैल्यू दे रखी है बच्चे, कितना जरा बताइएगा, एक हज़ार, तो एक हज़ार बटा एफिशिएंसी दो बटा तीन मतलब तीन, तो ये हमारा पंद्रह सौ आ गया। मतलब हीट की सप्लाई हुई है दोस्तों पंद्रह सौ, हीट की सप्लाई कितनी हो गई पंद्रह सौ। तो भैया इसने हीट की सप्लाई तो पूछा ही नहीं, अच्छा हीट की सप्लाई नहीं पूछा, इसने हीट का रिजेक्शन पूछा, तो हीट का रिजेक्शन हो जाएगा heat supply minus W net, बस put the value get the result. तो 500 is the right answer, 500 is the right answer, 500 आपका राइट आंसर हो जाएगा। लो तुम्हारे लिए मतलब कि गजब की बात हो गई यार, हाँ? पंद्रह सौ तो होगा नहीं चांडाल, पंद्रह सौ नहीं होगा, भूत बना के बहुत मारूंगा तुम्हें, बता रहा हूँ, हमें गुस्सा आ जाएगी तो मैं भूत भी बना देता हूँ क्लास में। हाँ हल्के मत लेना आर के मिश्रा को, हाँ हल्के में ले रहे हो यार आप, गजब की बात करते हैं भैया। अगला क्वेश्चन करते हैं भाई, for the given compression ratio in the autos which of the following is the highest efficiency. अच्छा ये थोड़ी देर पहले मैंने क्वेश्चन किया था आपको, ये थोड़ी देर पहले मैंने आपको इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया था। अब इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, दीजिएगा इस क्वेश्चन का जवाब, मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, दीजिएगा इस क्वेश्चन का जवाब। देखते हैं कि इसमें कितना है दम, देखेंगे हम। बोलते हैं ना, इंसान जब चाह जाता है ना तो वो सब कुछ कर सकता है जो सोच सकता है वो, और जो सोच सकता है इंसान वो कर भी सकता है, बशर्ते आपकी। मैंने आप बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किया आप लोगों की पढ़ाई के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आर्गन, क्योंकि ये हमारा है मोनोएटॉमिक, मोनोएटॉमिक के लिए गामा की वैल्यू होती है 1.66 और एयर के लिए हमारा होती है 1.4। नाइट्रोजन और ये हमारे सब डाई एटॉमिक है, सबके लिए आपका वही होगा 1.4। तो चाहे आप ऑक्सीजन यूज करो, चाहे नाइट्रोजन यूज करो, चाहे एयर यूज करो, सबके लिए एफिशिएंसी आपकी बराबर ही होगी। बस जो आर्गन है और हीलियम है ये हमारा, इसके लिए गामा की वैल्यू 1.66 होती है। तो बेसिकली अगर हमारी एफिशिएंसी की बात किया जाएगा तो 1 माइनस are के पावर गामा माइनस वन होता है। यही आपको फार्मूला है और आप इसे कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई तो नहीं है दोस्तों, ठीक है।
Next, hot pot, hot spot in the petrol engine क्या होता है? ये कोरोना सेंटर है। वैसे मोदी सरकार ने ये हॉट पॉट बनाया था कोरोना के समय में, कोरोना के समय में ये हॉट पॉट बनाया था। तो ये क्या होता है बताइए जरा। एक बोलता है सर मेरे को भाई ये पता है जहाँ पे कोरोना के मरीज ज़्यादा होते हैं वही हॉट पॉट था। मैं बोला भाई वो ऑप्शन ही नहीं है तुम्हारा, अब क्या करें? तो बोलता नहीं गुरुजी ऑप्शन नहीं तो मैं ऑप्शन दे दूंगा, मैं ऑप्शन बना भी देता हूँ। <laughs> शानदार, गजब का जवाब दे रहे हैं आप लोग भाई, बहुत ही तबाही बचाने वाली बात कर रहे हैं। ठीक है चलो शानदार शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, ऐसे ही करते रहिए भाई। High temperature area in the combustion chamber that pre ignite the fuel, pre ignite the fuel, और यही कारण करता है बच्चे डेटोनेशंस का। डेटोनेशन का यही एक सबसे बड़ा कारण है बच्चे, डेटोनेशन का यही सबसे बड़ा कारण है कि कंबशन चेंबर में जब आपका एंड चार्ज जो होते हैं, जैसे यहाँ पे स्पार्क प्लग देते हैं तो फ्लेम आगे की तरफ ऐसे जलती रहना चाहिए, ऐसे आगे की तरफ जलते रहना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो करके एंड चार्ज अगर जलने लगता है, एंड चार्ज जलने लगता है तो आपका हॉट पॉट बन जाता है, हॉट पॉट बन जाता है दोस्तों। ठीक है, जिससे आपके एंड चार्ज का प्री इग्निशन हो जाता है, एंड चार्ज का आपका क्या हो जाता है, प्री इग्निशन। और जब एंड चार्ज प्री इग्नाइट हो जाएंगे मेरे प्यारे बच्चे, एंड चार्ज जब आपके प्री इग्नाइट हो जाते हैं ना, तो ये दोनों का धड़ाम धड़ाम लड़ाई होती है। फ्रंट फ्लेम और एंड फ्लेम आपस में धड़ाम धड़ाम लड़ाई करते हैं। जब ये दोनों आपस में धड़ाम धड़ाम ऐसे ऐसे लड़ाई होती है ना, तो समझ जाइएगा वही आपका डेटोनेशन होता है, वही आपका क्या होता है, डेटोनेशन होता है, वही आपका मेरे प्यारे बच्चे क्या होता है, धड़ाम धड़ाम जब फ्रंट और एंड फ्लेम का आपस में टकराव जो होता है ना, वही हमारा डेटोनेशन कहलाता है मेरे प्यारे बच्चे। ठीक है, चौंतीसवां, and in a variable speed SL engine, ऐसा एस आई इंजन होगा बच्चा। कंप्यूटर जी क्या करते हैं आप भाई, आपको सलाम है मेरी तरफ से। आपके एस आई इंजन को कंप्यूटर जी ने एस एल इंजन बना दिया, गजब कांड कर दिया। नहीं जीतू अंकित तब सर कोई टॉनिक नहीं आता है क्या, याद हो जाए? हाँ यार मेरे पास एक बंगाली बाबा का चूरन है, आप लोगों को चाहिए क्या? वो चूरन एक ऐसा चूरन है जो आपकी मेमोरी, मतलब जो भी mechanical engineering का सारे कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस और सारी चीज़ें आपको मतलब दो सालों के लिए मेमोरी में फिट कर देगा। आपको चाहिए क्या बताइएगा। बंगाली बाबा का चूरन मैं ही खुद ही बनाता हूँ वो, बताइए आप लोगों को चाहिए तो बताइए, मैं ऐसे चूरन की व्यवस्था करा देता हूँ आप लोगों के लिए। बताइए अगर आपको चाहिए तो मैं चूरन की व्यवस्था कराता हूँ, है ना। तो भैया देखिए ब्रेक पावर, ठीक है, तो ये हमारा ब्रेक पावर होता है दोस्तों। कैसे मिलेगा सब, देखो देखो दूंगा तो सबको दूंगा, दूंगा तो सबको दूंगा, नहीं दूंगा तो किसी को नहीं दूंगा, क्योंकि मैं पार्शियलिटी करता नहीं हूं।
नहीं सर अभी ऊपर अभी नहीं मत देना, ऊपर नहीं जाना। अनिल अनुराग, ठीक है। Next, an engine as Otto cycle air fuel mixtures is compressed from 400 cc to the 100 cc. Gamma आपका इतना है, थर्मल एफिशिएंसी की वैल्यू बताना है। गामा की वैल्यू आपकी इतनी है, मतलब आपको बताना है कि मतलब अच्छा क्वेश्चन से आप लोग जवाब दीजिएगा। मतलब ये देखिए कि इनिशियल वॉल्यूम 400 सीसी है और फाइनल वॉल्यूम हमारा 100 सीसी है, तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी V one by V two, तो ये हमारा हो जाएगा 400 बटा सौ, तो आपको हो जाएगा आर की वैल्यू हमारी हो जाएगी, आर की वैल्यू 4 हो जाएगी। तो एफिशिएंसी जो हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे वन बाई आर के पावर। अच्छा, आपने एक बात आज के लेक्चर्स में कॉमन भी देखा कि नहीं? एक बात तो आपने नोटिस किया होगा कि आज बॉडी लैंग्वेज कुछ और है, ऐसा नोटिस किया कि नहीं? आज आपका बॉडी लैंग्वेज कुछ और है, ऐसा नोटिस किया आप लोगों ने? पता नहीं आज आप लोगों ने नोटिस किया कि नहीं। तो वन बाई फोर मतलब टू के पावर टू, और ये वन पॉइंट फाइव मतलब एक बटा दो, तो ये दो से दो कट जाएगा, और चूंकि one point five minus one point five, point five का मतलब एक बटा दो, तो ये एक बटा दो हो जाएगा, मतलब अराउंड पचास परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? पचास परसेंट। ठीक है, next, cetane number of the gasoline, जल्दी से क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा मेरे पड़ोसी का। Cetane number of the gasoline is the measure of knocking tendency, ignition delay, ignition temperature या स्मोक पॉइंट, है ना, है ना। ठीक है भैया, तो ये देखिए आपको मैं मतलब कि एक प्रो लेवल पे ले जा रहा हूं, तो नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब सभी लोग दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे इग्निशन टेम्परेचर, देखिए नॉकिंग टेंडेंसी तो नहीं होता दोस्तों, नॉकिंग टेंडेंसी तो नहीं होता, इग्निशन डिले भी नहीं होता, इग्निशन टेम्परेचर हो सकता है, इग्निशन टेम्परेचर हो सकता है। बेस्ट आंसर की बात किया जाएगा तो इग्निशन टेम्परेचर या एंटी नॉकिंग टेंडेंसी। हालांकि अगर मैं अगर ऑप्शंस को बनाऊंगा तो मैं एंटी नॉकिंग ज्यादा रखूंगा, बेहतर ऑप्शंस आपका एंटी नॉकिंग हो जाएगा, एंटी नॉकिंग आपका हो जाएगा, बेहतर ऑप्शन आपका एंटी नॉकिंग हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे। नेक्स्ट, बेस्ट एसआई इंजन की फ्यूल क्या हो जाएगा? एंटी नॉकिंग का मतलब फ्यूल कितना बेहतर है आपका, ठीक है।
अंकित पाल जी कह रहे हैं कि हम गलत हो गया, मतलब प्रीति को हम JE बना देंगे। <laughs> हम आपस में JE बना दोगे, हमारी ज़रूरतें नहीं पड़ेगी, हम लोग क्या क्या नहीं बना दोगे एक दूसरे को, JE तो हम ही बनाएंगे बच्चे। बेस्ट फ्यूल हमारा एसआई इंजन के लिए क्या होगा? एरोमेटिक, नेप्थलीन, पैराफिन और ओलेफिन्स। आप लोग बताइएगा एसआई इंजन के लिए बेस्ट फ्यूल आपका क्या होगा, आप लोग बताइएगा। एसआई इंजन के लिए जो आपका बेस्ट फ्यूल होगा वो क्या होगा? Let's see आप लोगों में से सबसे पहले क्वेश्चंस का जवाब कौन देगा। तो दोस्तों एरोमेटिक होता है वो बेस्ट फ्यूल होता है। अब ये क्वेश्चंस 38 नंबर का क्वेश्चंस मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूँ। 38 नंबर के क्वेश्चंस पे कुछ बच्चे कहेंगे हमें दिख नहीं रहा, मैं आपकी समस्या को हटाने के लिए पहले से ही मैच करा दे रहा हूँ। लीजिए आपको बताना है कि भैया थोड़ा सा फास्ट करते हैं यार, 5 मिनट है, रैपिड फायर खेल लेते हैं। देखिए इसका आइडलिंग में आपको भी पता है, मैंने आपको बताया भी था, टेन इज टू वन हो जाएगा, और स्टार्टिंग में कोल्ड स्टार्टिंग में थ्री इज टू वन, तो ए का बी और आपको क्रॉसिंग में आपको, ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों सी, ए का बी हो जाएगा और सी का सी का सी, सी का बी, ए का बी, ए का बी, सी का सी, इसने गलत दे दिया है यार, कोल्ड स्टार्टिंग सी का होगा। थोड़ा सा यार मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें मिस्टेक हो गई है, कुछ इसमें मिस्टेक हो गई है, नो डाउट, आप लोग देख लीजिएगा, मैंने आपको बताया भी है, आपको बताया भी है, कोई बुराई की बात नहीं है, आप लोग देख लेना और ठीक है, ठीक है, कोई बुराई की बात नहीं है, आप लोग देख लेना एक बार, अच्छा करोगे आप लोग बेहतरीन तरह, है ना। देखो इसमें क्या होना है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इस पे आप लोग पुराना जो बताऊं, which of the following is not a part of MPFI multi point fuel injection system. दोस्तों यहाँ पर आंसर होता है कार्बोरेटर। कार्बोरेटर चूंकि एसआई इंजन में यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट, आप लोग स्वेप्ट वॉल्यूम दिया है दोस्तों, कंप्रेशन रेशियो आपका दिया है, तो देखिए आर जो होता है वो आपका VC plus VS by VC होता है, ये आपका आर होता है। तो आप यहाँ से आराम से वीसी की वैल्यू निकाल देना और मुझे लगता है वीसी की वैल्यू 65 सीसी आ जाएगा, ठीक है। Next question, all diesel engine except slow speed engine which cycle. तो आपको बताना है diesel engine except slow speed engine which cycle. दोस्तों यहाँ पे आपको mix dual cycle, diesel engine high speed होता है तो आपका, ठीक है, तो बहुत अच्छा शानदार। नेक्स्ट, ठीक है, next question, cetane number is the measure of, आपको क्या होगा, तो सीटेन नंबर हमारा इग्निशन की क्वालिटी को मेजर करता है दोस्तों। सीटेन नंबर हमारा इग्निशन की क्वालिटी को, diesel engine में सीटेन नंबर जो होता है इग्निशन की क्वालिटी को या हमारी एंटी नॉकिंग टेंडेंसी को, एंटी नॉकिंग टेंडेंसी को, एंटी नॉकिंग टेंडेंसी को। diesel engine में जो आपका सीटेन नंबर होता है वो आपका एंटी नॉकिंग टेंडेंसी को इंडिकेट करता है मेरे प्यारे बच्चे। कौन सा एंटी नॉकिंग टेंडेंसी आप जानते होंगे, शायद आप जानते होंगे, मुझे बताने की जरूरत नहीं है मेरे प्यारे बच्चे, आपके पास तो पावर अनंत है, आप चाहो तो इस चीज को जान सकते हैं अच्छे से। पीडीएफ मेरे प्यारे बच्चे ग्रुप में मिल जाएगा। डीजल साइकिल कंसिस्ट ऑफ, फटाफट जवाब दीजिएगा। डीजल साइकिल कंसिस्ट ऑफ, अरे ये वाली क्वेश्चंस तो मुझे जवाब दे देंगे यार तुरंत। डीजल साइकिल क्या होगा भैया? Two adiabatic process, one constant pressure, एक में यहाँ पे मिस्टेक हो गया, वन कांस्टेंट प्रेशर होगा बच्चे। मतलब डीजल साइकिल को अगर हम ड्रा भी करेंगे मेरे प्यारे बच्चे ऐसे हो जाएगा। ये देखो प्यारा सा अपना नन्हा सा बच्चा इधर है, इधर देखो एक दो तीन, और ये आपका ऐसे, ये तीन से चार, ये देख लो, ये हमारा इसका पीवी डायग्राम है दोस्तों, ये हमारा पीवी डायग्राम है। आप बोलोगे सर आपने ऐसे घुमा दिया, कहिए तो सीधा घुमा दूं, ठीक है। Next, typical air fuel ratio for the diesel. याद रखना बच्चे यहाँ पे diesel engine के लिए पूछा है, diesel engine के लिए एयर फ्यूल रेशियो आपका पूछा है, आप लोग बताइएगा diesel engine के लिए एयर फ्यूल रेशियो की वैल्यू कितनी होगी। फटाफट सारे लोग कमेंट सेक्शन में जरूर जवाब दीजिएगा, diesel engine के लिए एयर फ्यूल रेशियो की वैल्यू कितनी होगी। देखते हैं किसमें कितना है दम, देखेंगे हम दोस्तों। यहाँ पे आपका ट्वेंटी इज टू वन हो जाएगा, डीजल के लिए इतनी होती है और पेट्रोल के लिए fourteen point five is to one होती है। ध्यान देना, this is the petrol and this is the diesel, ठीक है। चलो नेक्स्ट, क्वालिटी ऑफ डीजल। तो दोस्तों यहाँ पे एपीआई ग्रेविटी से quality of diesel can be expressed in the terms of cetane number. तो यहाँ पे एपीआई से किया जाता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Four stroke engine compression ratio आपका इतना है, कट ऑफ रेशियो, अरे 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 अरे, ये देखो इतना आसान सा क्वेश्चन, ये फार्मूला जिसको याद रहेगा तुरंत कर देगा। फार्मूला जिसको याद रहेगा, आर रो और आर ई में जिसको भी फार्मूला याद रहेगा वो तुरंत कर देगा। और मुझे लगता है इसका जवाब आपका ten point five is to one आ जाएगा, मतलब आप आसानी से कर सकते हैं। Ten point five is to one से आप बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चे आप लोग जरूर इस क्वेश्चन का करिएगा, ठीक है, ठीक है। और याद रखना रो की वैल्यू वन होती है ऑटो के लिए। अच्छा कर रहे हैं कुमार जीतू, प्राची सिंह, अंकित पाल, भारत, प्रीति और देवांशु, अमित नागर, सारे लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। वाल्व ओवरलैपिंग क्या होता है भाई? वाल्व ओवरलैपिंग क्या होता है? तो देखिए वाल्व ओवरलैपिंग वो टाइम होता है जहां पे हमारा इनलेट वाल्व और आउटलेट वाल्व दोनों ही कुछ टाइम के लिए ओपन रहते हैं। इनलेट और आउटलेट वाल्व जिस पर्टिकुलर टाइम के लिए ओपन रहते हैं वही हमारा वाल्व ओवरलैपिंग होता है। Ignition delay of the diesel engine is indicated the, आपको सीटेन नंबर है।
इग्निशन क्वालिटी जो डीजल, डीजल नहीं बेटा, इग्निशन क्वालिटी की बात करते हैं तो सी टेन नंबर होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा। तो बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चे, first second and third, brake air standard efficiency indicated. आपको बताना है इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ, तो सबसे जो ज्यादा इफिशियंसी होगी एयर स्टैंडर्ड होगी, फिर सबसे कम जो होगी बच्चे ब्रेक थर्मल इफिशियंसी, और फिर बीच पे हमारा एयर इंडिकेटेड थर्मल इफिशियंसी आएगी। चलो ये क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चे, आप लोग इस क्वेश्चन का जवाब जरूर दीजिएगा, मैं आप लोगों से बोलूंगा। mechanical इफिशियंसी होती है ब्रेक थर्मल इफिशियंसी बटा आपका, मतलब mechanical इफिशियंसी आप बोल सकते हैं, mechanical इफिशियंसी मैंने ये पेड बैच में कराया भी था, ब्रेक थर्मल इफिशियंसी बटा इंडिकेटेड थर्मल इफिशियंसी, यही आपका हो जाएगा। तो option number C is the right answer. तो भाई आज देखिए बहुत अच्छा सेशन रहा, आप लोगों ने बहुत ही सहयोग किया, और कल मैं आप लोगों के लिए बहुत ही एक हिस्टोरिकल लेक्चर लेकर के आ रहा हूं शाम को पाँच बजे। यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक लेक्चरर्स एग्जामिनेशन के लिए जरूर होगा, लेकिन mechanical engineering का कंप्लीट मैराथन क्लास होगा। डिफरेंट सब्जेक्ट को दो पार्ट में पांच दिन की मैराथन होगा, जिसमें ताबड़तोड़ तरीके से mechanical के सारे कॉन्सेप्ट को करा दूंगा। तो आप लोगों का उसमें स्वागत रहेगा, मैं आप लोगों को यही बोलूंगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा। और मैं आपको बस इतना ही गुजारिश करूंगा, आज हमने 50 क्वेश्चंस के माध्यम से आप लोगों का कंप्लीट रिविजन्स कराने की कोशिश किया। And thank you guys for today the session, have a great day, अपना ख्याल रखिएगा। और बाकी मेरे एक बात पे ध्यान दीजिएगा, जीवन के आखिरी सांस तक अपने कर्म में लगे रहो, या तो सफलता मिलेगी या तो अनुभव मिलेगा। JE बनना, AE बनना, गेट एएससी एग्जामिनेशन को निकालना है तो आपको अपनी प्रयास में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहिए। कल को ये किसी के सामने ये ना कह सको कि हमने प्रयास नहीं किया। बाकी अगर इस प्रयास में आपको अगर किसी भी तरह की हमारी सहायता की ज़रूरत है तो आप लोग डेफिनेटली हमारे साथ रीच आउट कर सकती हैं। हमारी एप्लीकेशंस पे डेडिकेटेड क्लास चलती है, आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। देश का हर एक बच्चा इस हमारे कोर्सेज को अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि हमने एप्लीकेशंस को इस तरह से इको फ्रेंडली बनाया कि गांव का बच्चा अपने मोबाइल से पढ़ सकता है बहुत कम डाटा में। और हर एक गरीब से गरीब बच्चे को कहीं ना कहीं एजुकेशन सस्ता देने के लिए हमने जो भी ऑफलाइन में फीसेस होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा कम कर दिया है। तो आप सभी mechanical इंजीनियर्स चाहते हैं mechanical engineering का बेस्ट जो हम लोग गाइड करते हैं आप लोगों के लिए, आपके सभी एग्जामिनेशन के टेस्ट सीरीज के लिए, वीडियो कोर्स के लिए, ई बुक के लिए, सारी चीज़ों के लिए mechanical engineering का महापैक। और in fact one time investment होता है दोस्तों कि आपको आरआरबी की वैकेंसी, एसएससी की वैकेंसी, एनएचपीसी की, यूपीपीएससी की, देश में निकलने वाले किसी भी JE AE एग्जामिनेशन की वैकेंसीज अगर mechanical में आती है ना, तो आपको उन सभी का इसमें बैच मिलेगा, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल का, और आपको उसका टेस्ट सीरीज भी मिलेगा, आपको उसका बुक भी मिलेगा। अब आपको उसके क्या लिए क्या करना है, वाई टू जीरो वन कोड लगाना है अड्डा के, और कैसे ज्वाइन करना, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है।
बहुत जल्दी विकास सिंह आ जाएगा आरआरबी की क्लास। mechanical engineering का महापैक है, बारह महीने का महापैक हमने आपको देना है, ट्वेल्व मंथ का महापैक है, मात्र आपको उनतीस सौ पैंतीस सौ रुपये है। और एक सिक्स मंथ का है बच्चे, जो और ज़्यादा नहीं है पैसा, पैंतीस सौ रुपये उनतीस। तो वीडियो के नीचे लिंक पड़ा हुआ है, आपको कोड जो लगाना है यहाँ पे वाई टू जीरो वन, ये कोड लगाओगे आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में हो जाएगा। Bye bye, good night sir, मिलते हैं सात बजे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट को करते हैं। दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा जरूर, ठीक है। और कल तो पाँच बजे सभी को आना है। Thank you.